नमस्ते दोस्तों तो बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि मैम कोई फादर्स के लिए डिज़ाइन बताइए, अपने हस्बैंड के लिए डिज़ाइन बताइए। तो उसको ही लेकर मैंने सोचा कि ये वीडियो ज़रूर आप लोग के साथ शेयर करूँ। और ये जो डिज़ाइन है ना, बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है, आप अपने कस्टमर को सजेस्ट कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं आप लोग को यहाँ पर बताना चाहूँगी कि जब भी आप हाफ़ के जी का टॉल केक बनाते हैं तो आपको पाँच इंच का केक टिन लेना है और उसमें बैटर उतना ही लेना है जितना आप छः इंच के केक टिन में बेक करने के लिए लेते हैं, ठीक है? मीन्स छः इंच के केक टिन में आप नॉर्मल साइज़ का रेगुलर साइज़ केक बेक करते हैं हाफ़ के जी का और पाँच इंच के केक टिन में अगर आप बेक करते हैं तो थोड़ा सा वो टॉल होगा, थोड़ा नहीं अच्छा खासा टॉल होगा और वो जो डिज़ाइन आप सिलेक्ट करके रखते हैं ना टॉल केक के लिए तो वो डिज़ाइन आप उस पर बना सकते हैं। लेकिन हाँ इस चीज़ का आप ध्यान देना कि बेस जो है ना हमें काफ़ी कम मिलता है। मीन्स केक के ऊपर हम जो भी डेकोरेशन करनी होती है, काफ़ी कम स्पेस होता है तो उसके हिसाब से ही जो है आपको डिज़ाइन रखनी है। सपोज़ that अगर किसी कस्टमर ने टॉल केक बोला और उस पर बहुत सारे डेकोरेशन है और हाफ़ के जी में बनाना है तो वो थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो आप इस तरीके से अपने कस्टमर को ये चीज़ क्लियर कर दीजिएगा ताकि उनको शुरू से ही माइंड में रहे। क्योंकि क्या होता है, जब वो डिज़ाइन भेजते हैं और उनको लगता है कि हाफ़ के जी में ये पूरा का पूरा डिज़ाइन जो है कवर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। हमें स्पेस चाहिए केक के ऊपर, तभी हम सारे डेकोरेशन कर पाएँगे। तो इस केक की डेकोरेशन बहुत ही सिंपल, बहुत ही यूनिक है और ये हाफ़ के जी के टॉल में आ जाता, इसलिए जो है मैंने इस डिज़ाइन को खुद ही अपने कस्टमर को भेजा था। एक्चुअली ये अपने हस्बैंड के बर्थडे के लिए बनवा रही थी, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने एक सिंपली डिज़ाइन मुझे भेजा। उन्होंने कहा कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, अगर आपके पास कोई डिज़ाइन है तो आप मुझे भेज सकते हैं। तो मैंने तीन चार डिज़ाइन फादर के लिए स्पेशली रखा है कि जब भी मुझे कोई अर्जेंट ऑर्डर आता है या फिर कस्टमर बोले कि आप ही सजेस्ट करो, तो मैं फिर उस डिज़ाइन को सजेस्ट करती हूँ। तो तीन चार डिज़ाइन मैंने जो गैलरी में सेव कर रखी थी वो मैंने अपने कस्टमर को भेजी और उनको दिखाया। तो फाइनली उन्होंने ये डिज़ाइन सिलेक्ट किया जो मैं आगे आपको दिखाने वाली हूँ और फिर मैंने उसे बनाया है। तो सिंपली ये उन्हें Chocolate Cake चाहिए था और इसका price भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी ताकि आपको ये भी पता चले कि जब भी इस तरीके की डिज़ाइनर केक आप बनाते हैं तो मतलब कितना चार्ज होना चाहिए। और आप देखिएगा फ्लेवर क्या है। एक्चुअली मैंने इसे थोड़ा सा अच्छा चॉकलेट वाला केक बनाया है। मीन्स मैंने अपनी क्रीम में भी चॉकलेट मिलाई है, चॉकलेट गनाश, और उसके बाद भी मैंने हल्की सी एक चॉकलेट की लेयर लगाई है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके के केक थोड़े से कॉस्टली होते हैं, तो आप ज़रूर मतलब उसका भी चार्ज कीजिएगा। चॉकलेट काफ़ी कॉस्टली हो रहे हैं तो उसका भी चार्ज लेना चाहिए हमें, और मैं भी लेती हूँ। और कई कस्टमर ऐसे होते हैं कि जो भी आप चार्ज बोलते हैं तो वो उसे पे करते हैं, तो उस हिसाब से मैं जो है अपने केक को बनाती हूँ। तो ये देखिए किस तरीके से मैं अपने केक को एक के ऊपर जो लेयर लगा रही हूँ ना, बहुत ही ध्यान से लगानी है, क्योंकि लास्ट में जब आप इसकी फाइनल आइसिंग करेंगे तो क्या होता है, हमारा केक जो है टेढ़ा हो जाता है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, उसके लिए शुरू से ही आपको जो है ध्यान देना है। और कई बार क्या होता है कि हमने केक को थोड़ा भी ऊपर नीचे काटा, मीन्स तिरछा कट जाता है, तो फिर वो क्या होता है कि सरफेस जो है ऊपर की थोड़ी सी टेढ़ी आती है। तो उस चीज़ को कैसे मैंने यहाँ पर ठीक किया है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, दिखाऊंगी, ताकि आपको भी पता रहे कि अगर आपका केक थोड़ा भी तिरछा दिख रहा है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने क्या किया था, मुझे पता था कि मुझे आउटर लेयर में कितनी क्रीम की ज़रूरत होगी, तो उसके हिसाब से मैंने सारे क्रीम में ये गनाश मिला दिया था। और उसके बाद जो है मैंने थोड़ी सी क्रीम बचा के रखी थी, मुझे बाहर का जो आउटर लेयर है उसे ब्लू कलर में करना था, तो इसलिए जो है मैंने थोड़ा सा क्रीम ब्लू कलर बनाने के लिए रख लिया था साइड में। तो एक्चुअली क्या है ना कि देखिए हम होम बेकर्स को डेली ऑर्डर्स नहीं आते हैं कि अगर क्रीम बच जाए बहुत सारा तो हम उसका यूटिलाइज़ कर लेंगे नेक्स्ट डे। हमें पता ही नहीं होता कि कब ऑर्डर आएंगे और कब नहीं आएंगे। तो ये हर होम बेकर्स के साथ होता है, आप लोग के साथ भी होता होगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा जज कीजिए और अंदाज़ा लगाइए। और हाँ, इस केक को बनाने के लिए जनरली हाफ के जी केक को जब भी हम बनाते हैं तो हमें 180 ग्राम क्रीम की ज़रूरत होती है। बहुत ज़्यादा आप क्रीम का यूज़ भी मत किया कीजिए। और 180 ग्राम प्रीमिक्स से मैंने इस केक को बनाया है और 180 ग्राम क्रीम का भी मैंने यूज़ यहाँ पर किया है। ठीक है, मैंने कई बार ये चीज़ बताया है आप लोगों को। तो इतने में मेरा हाफ के जी का बहुत ही बढ़िया से केक बन जाता है, बिल्कुल भी कम नहीं पड़ता है। हाँ, जब कभी फ्लावर्स बनाने हैं ना तो उसके हिसाब से आप थोड़ा सा 180 से 90 से 200 ग्राम तक क्रीम आप ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा क्रीम व्हिप करके मत रख लीजिएगा, वरना क्या होगा कि अब बाद में कहाँ यूज़ करें, कैसे यूज़ करें, ये वाली प्रॉब्लम ना हो। तो ये देखिए मुझे आउटर लेयर जो है ब्लू कलर का करना है। उन्होंने जो फोटो भेजी थी प्योर चॉकलेट वाली केक थी, तो मैंने उनको बोला था कि इस डिज़ाइन में बाहर में जो है चॉकलेट नहीं आएगी, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, आप बना दीजिए। तो ये चीज़ें भी क्लियर करनी होती है कई बार, क्योंकि क्या होता है कस्टमर सोचता है कि पूरा क्रीम जो है चॉकलेट ही होगा और बाहर की लेयर नॉर्मल आ जाए, तो फिर उनको भी बताना पड़ता है।
तो इस तरीके से मैं जो है जब भी डील करती हूँ, ये चीज़ ज़रूर अपने कस्टमर को बताती हूँ और आप भी इन सारी चीज़ों को ज़रूर क्लियर कीजिए अपने कस्टमर के साथ, ताकि एक क्लियरिटी जो है बनी रहे। तो ये देखिए किस तरीके से मैं लगा रही हूँ और ये जो स्क्रैपर है ना, स्ट्रेट स्क्रैप स्क्रैपर, ये चीज़ आप ज़रूर रखना। जब भी आप टॉल केक बनाते हैं तो केक का जो लुक है पूरा एकदम स्ट्रेट पर ही टिका हुआ है। अगर फिनिशिंग अच्छी नहीं आई, स्ट्रेट केक आपका नहीं दिख रहा है, तो समझ लेना कि वो केक जो है सामने से बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखेगा। फल भले ही आपको इस वीडियो में अच्छा दिख जाए, दूर से अच्छा दिख जाए, लेकिन वो सामने से बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, अट्रैक्टिव नहीं लगेगा। तो कस्टमर भी थोड़ा सा ऐसे सोचने लगते हैं कि बिल्कुल भी मतलब शेप में नहीं है। तो ये चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान देना, नोटिस करना और हमेशा अपने केक को आप अच्छे से स्ट्रेट बनाना, फिनिशिंग के साथ बनाना, ताकि आपके जो कस्टमर्स हैं आपसे हमेशा जुड़े रहें। तो ये देखिए मैं ये जो स्क्रैपर अभी यूज़ कर रही हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ फाइनल टच के लिए, ताकि मेरा जो केक है एकदम फिनिशिंग के साथ दिखे, थोड़ा भी कहीं गैप ना दिखे, कहीं बबल्स ना दिखे, और इससे जो बबल्स है ना काफ़ी अच्छे से रिमूव हो जाता है। इसलिए मैं हमेशा जो है इसका यूज़ करती हूँ और बहुत ही अच्छी फिनिशिंग के साथ। ये देखिए कितना स्ट्रेट हमारा केक बना है। और अब आती है इसके केक को सजाने की बारी। जी हाँ, जैसे हम घर की सफाई तो कर लेते हैं, लेकिन हम जब डेकोरेट करते हैं घर को तब जाके वो सुंदर दिखता है। तो मेरा भी यही मानना है कि केक तभी सुंदर दिखेगा जब हम उसे अच्छे से सजाएं। तो जो फ़ोटो मैंने भेजी थी वो सारे चीज़ें मेरे पास अवेलेबल थी, क्योंकि उन्होंने सुबह बोला और मुझे शाम तक इस केक को देना था। हालांकि मुझे उन्होंने तीन चार दिन पहले ही बोला था कि मुझे केक चाहिए, लेकिन उन्होंने कोई डिज़ाइन नहीं बताई थी, इसलिए जो है मैंने वैसी ही डिज़ाइन बताई जो मेरे पास सारी चीज़ें अवेलेबल हो, वरना फिर मार्केट से लाना मतलब थोड़ा सा हेडेक हो जाता और हाफ के जी केक के लिए ज़्यादा दौड़ना धूपना <laughs> मतलब मुझे तो कोई वो नहीं लगता। हाँ, पहले से अगर कस्टमर ने बता रखा है तो मैं लाकर सारी चीज़ें रख लेती हूँ। तो जो मैंने उनको सजेस्ट किया डिज़ाइन, वो सारी चीज़ें मेरे पास अवेलेबल थी। तो ये देखिए किस तरीके से मैं यहाँ पर इसे लगा रही हूँ। और ये जो फॉक्स बॉल है ये नॉन एडिबल है, आप इसे निकाल कर रख दीजिए और ये खाने की चीज़ें नहीं हैं। और ये देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पर लगा रही हूँ ये गोल्डन फॉइल, और उसके बाद जो है मैं यहाँ पर कुछ सिल्वर और गोल्डन बॉल्स भी डालूंगी।
इस तरीके से हमारा केक जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और इस केक का मैंने 450 चार्ज किया है। आप अपने एरिया में कितना चार्ज करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर आप चाहे तो सिल्वर डस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। बहुत रेयर मैं यूज़ करती हूँ, जब ऐसा लगता है मुझे कि वो पार्टी में जाने वाली है। कोई कोई केक ऐसा होता है ना कि जिसको देख के लगता है नहीं इसमें सिल्वर डस्ट करेंगे ना तो और अच्छा दिखेगा, तो उसी केक में मैं यूज़ करती हूँ, सारे केक में मैं यूज़ नहीं करती। और हमारा केक जो है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। और ये देखिए केक का फाइनल लुक कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी नई नई रेसिपी के लिए, नए नए डेकोरेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, कुछ नया करने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय। और आप इसका फ़ोटो भी निकाल सकते हैं, आपको इस तरीके का केक बनाना हो तो। और ये जो टॉपर आपको दिख रहा है हैप्पी बर्थडे का, ये फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ का आता है। और ये जो फॉक्स बॉल हैं, कुल मिला के मैंने इसमें हंड्रेड से वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक एक्स्ट्रा चार्ज किया है, क्योंकि ये सारे जो नॉन एडिबल चीज़ें हैं थोड़ी कॉस्टली आती हैं।